दोस्तों, आजकल हर कोई अपने पेट की समस्या से परेशान है। किसी को भूख ना लगने की समस्या है तो किसी को पेट की गैस और कमज़ोर पाचन सिस्टम की समस्या है। दोस्तों, लोग अपने पेट की समस्या को ठीक करने के लिए बहुत सारी अंग्रेजी दवाओं का सेवन करते हैं जो तुरंत तो आराम देती हैं, लेकिन बाद में इनसे कई सारी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। इसलिए आज हम आपके पाचन शक्ति को मजबूत बनाने और पेट की सारी परेशानी को दूर करने के लिए एक बेस्ट आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में बताएंगे जो आपके पेट की सारी परेशानी को दूर करने में काफ़ी बेस्ट है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं dabur hingwashtak churna के बारे में। dabur कंपनी भारत के ट्रस्टेड आयुर्वेदिक कंपनी है। इसके सभी प्रोडक्ट बेस्ट होते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि hingwashtak churna आपको पतंजलि, बैद्यनाथ और कई सारी आयुर्वेदिक कंपनियों का मिल जाएगा। बात करें dabur hingwashtak churna की तो ये 60 ग्राम की डिब्बी पैक में आता है, जिसकी एमआरपी लगभग एक सौ बीस रुपये होती है। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसके अंदर पिपली, अजमोड़ा, श्वेत जीरक, शुद्ध हींग इसमें पड़ा होता है, जो कि आपके पेट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बात करें इसको कैसे इस्तेमाल करना है तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसको सही तरीके से यूज करने से ही आपको फ़ायदा मिलेगा। इसको आप आधा चम्मच सुबह खाना खाने के बाद और शाम को आधा चम्मच हल्के गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें। बात करें dabur hingwashtak churna के मुख्य फ़ायदों की तो दोस्तों इसका यूज पेट से जुड़ी परेशानी में किया जाता है। दोस्तों, जिन लोगों को पेट की गैस की समस्या रहती है, खाना खाने के बाद अपच, एसिडिटी, पेट में जलन की समस्या हो जाती है, तो dabur hingwashtak churna का इस्तेमाल करने से धीरे-धीरे पेट की समस्या ठीक हो जाती है। इसके अलावा जिन लोगों को भूख नहीं लगती है, पाचन तंत्र कमज़ोर हो गया है, खाना खाते ही खट्टी डकारें आने लगती हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका इस्तेमाल करने के बाद धीरे-धीरे आपको भूख बढ़ना शुरू हो जाएगी। आप पहले से ज़्यादा भोजन कर पाएंगे और आपकी पेट की सारी समस्या दूर हो जाएगी, आपका पाचन तंत्र मजबूत हो जाएगा। hingwashtak churna पेट के लिए काफ़ी बेस्ट आयुर्वेदिक मेडिसिन है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसके कोई भी side effects देखने को नहीं मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप dabur hingwashtak churna के बारे में और कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमें comment करें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं और एक नए वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।